हेलो एब्रिवान जैसा कि आप जानते हैं कि इंदू माम कानेडा में हैं और हम आज वन फ्रंबला में हैं जो की एक हिल स्टेशन है मॉन्ट्रियाल के पास यह हिल स्टेशन केम्रिज से लगबग 800 किलोमेटर दूर है तो यह 800 किलोमेटर की जर्नी हमने बाइ रोड कवर की है अल्दो हमने ब्रेक्स लेके कवर की है लेकिन हमने बाइ रोड कवर की है तो अकसर माम ऐसा होता है कि जब हम बाइ रोड ट्रावल करते हैं जर्नी बहुत लंबी होती है बहुत खुबसूरत होती है लेकिन जब हम बैठे रहते हैं कार में तो घुटनों में बहुत दर्द ह पेरो में दर्द होता है, स्टिपने सो जाती है, और बहुत ही अच्छा नहीं भी लगता, कभी तो इस चीज को जर्नी को एंजॉई भी खराब होने लगता है, और इस चीज से ओवरकम करने के लिए हम जर्नी को आप ऐसे चीज से कुछ हमें बताये, टिपस और ट्रिक्स जो करने के लिए हम कर सकते हैं, बिल्कुल सही का आपने, देखो एक बात मैं कहना चाहूंगी, कि एक दिन की डवलमेंट नहीं होती, चाहे गुटने का दर्द है, चाहे कंदे का दर्द है, चाहे कमर का दर्द है, बहुत लंबा प्रोसेस होता है, बहुत लंबे समय से हमने पर जाना हो तो आप कोशिश करें गाड़ी में बैठने से पहले चंद्रभेदी प्राने अपने लेफ्ट नॉस्टल को एक्टिव करना है राइट को बंद करके इससे आपका माइंड रिलाक्स होगा आपका भूप प्यास का संतुलन होगा पहली बात हो यह दूसरी बात काड़ी में जब भी हमारा प्रेक आता है तब आराम से सिर्फ दो एक्सरसाइज है अब हम जादा उच्छल कूद भी नहीं कर सकते किसी के सामने तो आराम से जहां भ अब हम जादा आपका ऊपका ऊपका आराम से गुपने के मसल्स राक्स होगा तोस के होगा टोस को बैंड करते हुए राउंड जो सीम्पल एक्सरसाइज है को जादे चलते चलते यह तो जड़ा सा जैसे गाड़ी रोखी और अपका खड़े होते ऐसे चला लिए एसे चला दूसरे बाग हलकी दूसरी exercise आईगा, हलका सा पैर कुछ उठाया, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, leg change, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. बहुत सिंपल सी exercise लेकिन इस बात के लिए मैं एक बात और कहना चाहूंगी, डाइट टिप समझ लेजिए, आप कुछ भी समझ लेजिए, अगर आपका जरनी में बहुत जादा खाना पीना हो रहा है, तो दिक्कत आएगी, तो कोशिश करें, जंक फूड और पैक्ड फूड क कोई चीज है, आपको पता है, आप से सबसे पहले मैंने क्या रखवाया है, फूट्स, फूट्स और नारिल पानी, लिक्विट की प्यास लगती है, और आपने एगला बड़ा बोटल, छाच भी बनाईती है, तो रास्ते पर जाने से पहले, क्योंकि यहां भी मौसम जाता है, कभी गर्मी हो जाती है, तो चाच एक बना कर चलें, नारिल पानी, फूट्स, और तीसरे नमबर पर आता है, कि अगर आप तो थोड़ा सा घर की स्टप चपाती ले सके तो बहुत अच्छी बात है, जिससे मैं बिल्कुल फिस की कोई हमें क्रेविंग नहीं हुई हमारी प्यास भी शांत हो गई, हमारा बावल मोमेंट और हमारा डाजेशन भी ठीक रहा, क्योंकि जर्नी के ड्यूरिंग डाजेशन में दिक्कत आई जाती है, तो अगर जिंदिगे को सही डंग से जीना है, तो जैसे हम पाटी में जाने से पहले प्रिपेर करते हैं अपनी प्रिपेर करना है, जैसे हमें वजन नहीं पड़ने देना, हलके वजन में जर्नी बहुत ऐसी हो जाती है, तो इसी सुहाने वाकवरन को वेदर को एंजॉए करते हुए, हम अपनी जर्नी कॉंटिन्यू करते हैं फ्राम मोंट्रियाल टु ओट्वा, अब हमारी अनादर तो की जर्नी है तो यही टिप्स को मैं मैं फॉलो गरूंगी we have some grapes we have some chaach we have some naral paani and fruits to keep us going and energetic in a healthy way so thank you so much everyone for following the tips and health diets देख्ते रहिए स्वास्त रहिए अन्तास योग और एकम योग